Hello everyone, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में हम लोग 24 नवंबर का जो इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन सेक्शन है इसके बारे में देखने वाले हैं। बेसिकली आज हम तीन आर्टिकल कवर करेंगे और तीनों ही आर्टिकल काफ़ी इंटरेस्टिंग है। पहला आर्टिकल जो है वो बात कर रहा है जो वर्ल्ड कप आप कह सकते हैं अभी होने वाला है। ओके, वर्ल्ड कप जो हो रहा है बेसिकली आप मान लीजिए, तो जो वर्ल्ड कप है उसके अंदर जो बॉल्स यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम लोग उसके बारे में, जो फुटबॉल हम यूज़ कर रहे हैं ना उसकी हिस्ट्री के बारे में काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ बिल्कुल बताया गया है कि वो बॉल अलग कैसे होती है बाकी बॉल से और कैसे उनका यूज़ या फिर क्यों अलग होती हैं, ये सब वहाँ पर बताया गया है। अगला आर्टिकल थोड़ा आप कह सकते हैं हमारे लिए इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से है, जहाँ पे हम लोग रुपी का इन्फ्लेशन के बारे में बात करने वाले हैं और आरबीआई का क्या रिलेशन है इन सब के बारे में देखेंगे। एंड दोस्तों एट दी एंड हम लोग बात करने वाले हैं जो पेरिस ओलंपिक का मैस्कॉट है दोस्तों उसके बारे में, कि वो कैसे यहाँ पे लिबर्टी का जो सिंबल है इसको दिखाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी इंटरेस्टिंग आज का लेक्चर होने वाला है, काफ़ी कुछ आप लोग को पता भी लगेगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। पर बता दूं कि अगर अगर आप लोग कोई कोर्स परचेज करते हैं अनअकैडमी से तो आप लोग को जीरो परसेंट की ईएमआई का ऑफर मिलता है। साथ ही 28 नवंबर से नए बैचेस स्टार्ट हैं, आप लोग अभी जाके एनरोल कर सकते हैं। और आप लोगों के लिए यहाँ पे ई पी एफ ओ की जो क्लासेज हैं ये भी लाइव हो चुकी हैं। Free interview guidance program available है, यहाँ पे जाके आप लोग एनरोल कीजिए। और हमारे लिए जो कम्पीट ऐप है दोस्तों, जहाँ पे आप लोग बैटल करके जीत सकते हैं लैपटॉप और 2 लाख तक के प्राइजेस, यहाँ पे भी आप जाके बैटल करके इसका मजा ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि करके आप कहते हैं सभी बॉल्स के बारे में, क्योंकि मैंने यहाँ पे सभी स्क्रीनशॉट्स लगाए हुए हैं, थोड़ा आप लोग को ऐसा डगमगा सा लग रहा होगा, लेकिन कोई नहीं, हम लोग समझते हैं और बात को जानते हैं। देखिए जितने भी यहाँ पे आप कह सकते हैं वर्ल्ड कप होते हैं उनकी बॉल्स थोड़ी अलग होती है। और इस बार जो बताया गया है, इस बार जो आप कह सकते हैं कतार वर्ल्ड कप में जो बॉल यूज़ हुई है दोस्तों, ये बताई जा रही है कि ये फास्टर है अब तक की जितनी बॉल यूज़ हुई है उनमें से। अब हम बात करते हैं अल रिहाला बॉल के बारे में कि आखिर ये बॉल कैसी होती है। देखिए अल रिहाला जो वर्ड है ये एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है द जर्नी। और मैं एक बात आपको और बता दूं कि फोर्टीन जो सेंचुरी है दोस्तों, उसके दौरान जो यहाँ पे मोरक्कन एक्सप्लोरर थे वो ट्रैवल करके आते हैं, आप कह सकते हैं एशिया, यूरोप और अफ्रीका से। फिर वो विजिट करते हैं आप कह सकते हैं जो सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक था दिल्ली में, उनके कोर्ट को, और आप कह सकते हैं उसके बाद से हमें ये चीज़ें देखने को मिली। अकॉर्डिंग टू दोस्तों जो फीफा स्टेटमेंट है उसके हिसाब से जो अल रिहाला है वो पहली वर्ल्ड कप बॉल रहने वाली है जिसे एक्सक्लूसिवली बनाया गया है विथ वाटर बेस्ड इंक और ग्लू के साथ। और ये कहीं ना कहीं सस्टेनेबिलिटी को भी दिखाती है, क्योंकि इस बार सस्टेनेबिलिटी इनका आप कह सकते हैं प्रायोरिटी था for the markers, for the maker basically. Bold colour यहाँ पे इंस्पायर्ड किया गया है by the Qatar culture, architecture और आइकॉनिक बोर्ड्स और फ्लैग के साथ। और साथ ही साथ यहाँ पे आप कह सकते हैं पूरे तरीके से जो गेमिंग बोर्ड, जो गवर्निंग बॉडी है वो ये कहती है कि ये रिवील इन्होंने इस साल ही मार्च में कर दी थी बॉल को। जो बॉल है इसकी जो मेन डिज़ाइन है, इसके पास जो फीचर्स हैं वो हैं आपके सी आर टी कोर और स्पीड सेल।
अकॉर्डिंग टू फीफा दोस्तों जो कोर है वो प्रोवाइड करता है इसकी स्पीड और एक्यूरेसी और consistency for the fast pace action, या फिर कोई प्रिसाइजन यहाँ पे काम होता है उसके लिए। और जो इसका मैक्सिमम शेप है दोस्तों ये एयर रिटेंशन के साथ इसकी मदद करता है, जो कि इसकी एक्यूरेसी को और ज़्यादा बढ़ा देता है। अगर हम लोग टेक्सचर की बात करें तो इसके अंदर जो टेक्सचर यूज हुआ है दोस्तों वो है आपका पॉलीयूरेथेन स्किन, जो कि यहाँ पे नए 20 पीस जो पैनल शेप है इसकी बनती है, जिसकी वजह से उसकी एक्यूरेसी और जो फ्लाइट स्टेबिलिटी है ये सब बढ़ जाती है। तो देखिए आप लोग को लगता होगा कि बॉल बहुत आसान है या फिर बॉल ही तो है, आराम से इसको कोई भी यूज़ कर लेता होगा, पर ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो आपको जितना वर्ल्ड कप वाली बॉल होती है दोस्तों, इनको काफ़ी टेक्नोलॉजी के साथ बनाया जाता है। मतलब कि एक तरीके से आप मान सकते हैं कि जो टेक्नोलॉजी, जो फीचर्स इसमें, मतलब कि बॉल के फीचर होते हैं, कई कई बॉल यहाँ पे आप कह सकते हैं ये लोग रिजेक्ट भी कर देते हैं दैट कि ये बॉल आप कह सकते हैं अप्रोप्रिएट नहीं है या फिर ये इतने अच्छे से शॉट नहीं मरवा सकती, तो आप कह सकते हैं इनको इस तरीके से भी रिजेक्ट किया जाता है। अब इस बार मैं बता दूं आप लोग को, पहली बार ऐसा हो रहा है कि इसके अंदर सेमी ऑटोमेटेड टेक्नोलॉजी को यूज किया गया है for the off side calls. इसके अंदर 12 डेडिकेटेड ट्रैकिंग कैमराज हैं जो कि माउंटेड किए गए हैं, ओके, और अंडर दोस्तों स्टेडियम रूफ के, जो कि ट्रैक करते हैं बॉल को and up to 29 data point से, और हर एक आप कह सकते हैं आता है इंडिविजुअल प्लेयर की तरफ से। 50 टाइम्स पर सेकंड हमें यहाँ चीज़ें देखने को मिलती है और ये कैलकुलेट करते हैं exact position of the pitch. जो अल रिहाला है दोस्तों, ये कहती है फीफा कि ये प्रोवाइड करता है एक vital element for the detection of the tight offside incidents, जैसे कि यहाँ पे आते हैं आपके इनर्शियल मेजरमेंट यूनिट्स है, उसके सेंसर इसके अंदर लगे हुए हैं जो कि बताता है बेसिकली कि बॉल की लोकेशन क्या है, मतलब कि एक तरीके से ट्रैकिंग और ज़्यादा आसान कर दी। फीफा वर्ल्ड कप अगर बॉल की बात करें तो मैं बता दूं कि जो फर्स्ट वर्ल्ड कप हुआ था दोस्तों 1930 में, उस टाइम पे कोई ऑफिशियल बॉल नहीं थी। उससे पहले दोस्तों आप आपको बता दूं जो आपका यहाँ पे यूरोको या फिर आप कह सकते हैं अर्जेंटीना है, इन्होंने आप कह सकते हैं इनके पास चॉइस थी मैच बॉल के लिए और ये पहुंचते हैं जगह पे और कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं फर्स्ट हाफ में ही। और जो प्लेयर होते हैं अर्जेंटीना के वो चूज करते हैं यहाँ पे टियांटो, followed by T model preferred by यहाँ पे जो ये आप कह सकते हैं यूरोगो है, इसने यहाँ पे चूज किया। ओके, 1950 में दोस्तों जो वर्ल्ड कप है ये रिटर्न करता है आफ्टर 12 ईयर ब्रेक। उसके बाद यहाँ पे आपका हो जाता है क्योंकि वर्ल्ड, वर्ल्ड वॉर टू हो गया था विद डोप्लाटी। उसके बाद यहाँ पे आप कह सकते हैं जो वैल्यूज यहाँ दिखाई दी, दिखाई दी थी थ्रू द बॉल, वो आप कह सकते हैं इन्फ्लेट होती है with the pump and a needle, मतलब कि यहाँ से अब हमें और ज़्यादा यहाँ पे आप मान सकते हैं डेवलपमेंट हुई बॉल के अंदर। इसके बाद से दोस्तों एरा आता है एडिडास बॉल का। एडिडास कंपनी बन गई, अपनी बॉल्स बनाने लगी और एक से एक बेहतर वो आप कहते हैं बॉल हमें देखती है। पहली बात बॉल बता दूं तो यहाँ पे आती है आपकी बॉल जो आपकी है टेलस्टार। मेक्सिको आप कहते हैं 1970 में एडिडास अपनी पहली बॉल लेके आती है with a 32 panel black and white design में। आइकॉनिक टेलस्टार जो थी दोस्तों इसे कंसीडर किया जाता है इंप्रूव्ड विजिबिलिटी ऑन टीवी, मतलब कि टीवी पे बहुत अच्छे से दिखती थी।
उसके बाद आती है आपकी एजटिका। मेक्सिको ने यहाँ पे 1986 के अंदर एडिडास जो है वहीं पे इंट्रोड्यूस करती है एजटिका, जो कि फर्स्ट फुल्ली सिंथेटिक बॉल थी टूर्नामेंट हिस्ट्री में। और मैं बता दूं कि बॉल यहाँ पे इसका शेप अलग किया गया था थोड़ा सा, और थोड़ा सा आप कह सकते हैं इसके अंदर ड्यूरेबिलिटी और रेजिस्टेंस की पावर दी गई थी। फिर आता है ट्राइकोलर। फ्रांस ने 1998 के अंदर मल्टी कलर्ड बॉल्स को दिखाया पहली बार। ट्राइकोलर जो है दोस्तों, इसके अंदर फ्रेंच के जो फ्लैग है उसके कलर आ रहे थे रेड, व्हाइट और ब्लू, और इस तरीके से इसका नाम रखा गया। फिर मैं बता दूं इसके बाद आती है आपकी जबुलानी। साउथ अफ्रीका 2010 के अंदर एडिडास यहाँ पे प्रोड्यूस करती है most controversial world cup ball अभी तक की। और एक और बात, जो कंपनी है इसने रिड्यूस कर दी थी नंबर ऑफ पैनल्स, जो कि कर दिए थे 8 to make ball more round, मतलब कि और गोल गोल बनाने के लिए। ओके, इसके बाद दोस्तों आता है ब्राज़ूका, जो ब्राजील है 2014 में एक और लेके आती है, जहां पे जो एडिडास है इसने एक और सैंपल भेजा बॉल का टीम के पास, और वहां से उनके आप कह सकते हैं जो फीडबैक थे इसे लिए। और इसके बाद दोस्तों उन्होंने बनाई एक 6 पॉलीयूरेथेन पैनल्स की fade much better than Jabulani, जो कि लास्ट में आप कह सकते हैं जो in the last world cup जो कि रशिया एडिडास ने इन्वेंट की थी अपनी क्लासिकल टेलिस्टर 1970 से लेके एकदम नई डिजाइन के साथ। तो इस तरीके से यहाँ पे हिस्ट्री रही। और अब आपको देखने को मिली अल रिहाला। तो ये पूरी हिस्ट्री है, आप कह सकते हैं कि टेलिस्टर के बाद यहाँ पे अस्टिका आती है, फिर अल रिहाला। ये पूरी हिस्ट्री है जहाँ पे आप मान सकते हैं कि जो बॉल्स थी फुटबॉल वाली जो कि यूज की जाती है वर्ल्ड कप के अंदर, उन सबको इसके अंदर इंक्लूड किया गया। काफी मजेदार बात थी। I hope कि आपको समझ में आया होगा कि बॉल के पीछे भी हम लोग यहाँ पे साइंटिफिक और लॉजिकल चीजें लगाते हैं। अगला दोस्तों हमारा आर्टिकल आता है रुपए का इन्फ्लेशन के बारे में। देखिए दोस्तों आपको बता दूं कि ये बहुत समझना जरूरी है कि इन्फ्लेशन होता तो है वो तो ठीक है, पर ये चीजें कहते किसे हैं, रुपए का डिटर्मिनेशन कैसे होता है। देखिए कुछ सालों पहले एक थ्योरी आती है जिसका नाम था परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी, जिसके अंदर एक्सप्लेन किया गया था कि आखिर कैसे किसी भी करेंसी की वैल्यू हम लोग डिटरमाइन कर सकते हैं। जो आइडिया था वो ये था कि जो एक्सटर्नल वैल्यू है करेंसी की उसे डिटरमाइन किया जाएगा बाय इट्स इंटरनल वैल्यू। इसका मतलब क्या हो गया कि एक आप कह सकते हैं करेंसी की वैल्यू भारत में क्या है और वही करेंसी की वैल्यू दूसरे देश में क्या है, इसका जो डिफरेंस है इससे हम पता लग सकते हैं कि जो वैल्यू है उसकी, मतलब जो रुपी है, जो करेंसी है उसकी कितनी वैल्यू है। ओके, अब ये चीज़ें भी होने लगी और इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे पेमेंट की जो बैलेंसिंग है ये होती है आप कह सकते हैं जो हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट एंड गुड्स एंड सर्विसेज के उनके बेसिस पे। पर टाइम होते गया और ये चीज़ें चेंज हो गई। एक इंपॉर्टेंट दोस्तों एलिमेंट अब हमें देखने को मिलता है वो है कैपिटल अमाउंट, जो कि बैलेंस करता है पूरी पेमेंट को। जिसका मतलब क्या हो गया, जो इनफ्लो है और आउटफ्लो जो है फंड का ये बैलेंस करता है। जो वैल्यू है करेंसी की वो यहाँ पे स्ट्रांगली डिस्पाइट होती है दोस्तों इस फैक्ट के कि वो हाई करंट जो अकाउंट है वो डेफिसिट रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप कह सकते हैं जो आ, कैपिटल फ्लोइंग है दोस्तों ये आउटसाइड होती है बेसिकली। तो आप लोग मान सकते हैं कि ये आउटसाइड है तो उनके हिसाब से जो कंट्री है इसमें हाई करंट अकाउंट है ये बढ़ जाता है। ओके, जो सप्लाई है दोस्तों फॉरेन करेंसी की वो इंक्रीज हो जाती है नॉट बिकॉज ऑफ ट्रेड, पर वो इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पे जो डिसीजन है इन्वेस्टमेंट का वो आप कह सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमारी कंट्री में जितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होती जाएगी उतनी हमारी आप कह सकते हैं अच्छी होगी फॉरेन करेंसी की सप्लाई। ओके, जो मेन रीजन है फॉर द रुपी डेप्रिशिएटिंग दोस्तों वो ये है क्योंकि अगर हम बात करें डॉलर से तो जो फ्लो है आप कह सकते हैं हमारी कंट्री में वो यहाँ पे आप कह सकते हैं कम होता गया।
तो ये एक प्रॉब्लम आती है जिस वजह से जो फ्लो, बेसिकली अगर हम बात करें पैसे को अगर हमें बढ़ाना, मतलब अपनी जो करेंसी इसकी वैल्यू में अच्छी करनी है, तो वी नीड टू, आप कह सकते हैं जो दूसरी करेंसीज है उनमें पेमेंट करनी पड़ेगी, दूसरी करेंसी को अपनी करेंसी में पेमेंट करनी पड़ेगी, तभी ये चीज़ें पॉसिबल हो पाएंगी। ओके, जो इन्वेस्टर हैं दोस्तों आप कह सकते हैं यूएस के, वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास हायर इंटरेस्ट रेट है। अगर मैं बताऊं आपको, वो अपना फंड जो है अपने ही कंट्री में रखेंगे, जो कि आमतौर पर हमें देखने को मिलता है। और क्या होता है ना कि अगर कोई आप कहते हैं कम देश है जो कि आप कहते हैं इन्वेस्टर को इतना रिटर्न नहीं दे पा रहा है, तो इन्वेस्टर क्या करता है, उस देश में से अपना पैसा निकाल के अपने ही देश में वापस लगा देता है, जिससे क्या होता है उसकी ही इकोनॉमी में अच्छी बात होती है। तो ये रीजन है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, अगर कोई एक देश है जहाँ पे पैसा कम होता जा रहा है और सडनली यहाँ पे जो इन्वेस्टर हैं ये अपना सारा पैसा निकाल लेंगे, तो ये एक प्रॉब्लम आती है कि हमारी जो वैल्यू है रुपये की ये कम हो जाएगी बिकॉज ऑफ कैपिटल अमाउंट, क्योंकि जो आउटफ्लो है हमारे फंड्स का वो नहीं हो पाएगा, और अगर नहीं हो पाएगा, हमारा पैसा जो है बाहर नहीं जा पाएगा, तो दिक्कत है। अब क्या ये नेसेसरी है या फिर आप कहते हैं स्ट्रॉन्ग करेंसी होना जरूरी या फिर खराब है? देखिए, अंडर वैल्यूड जो करेंसी होती है ये अच्छी होती है और काफ़ी अट्रैक्टिव होती है फॉर एक्सपोर्ट। अगर मैं इसी बात पे आपको बताऊं कि जो आप कहते हैं डेप्रिसिएशन है, आप कहते हैं रुपी का अगेंस्ट डॉलर, ये अगर ऐसा नहीं जाएगा और आप कह सकते हैं ऐसी चीज़ें नहीं होगी, ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस में नहीं आता है। जब आईएमएफ दोस्तों बना था उस टाइम पे जो डॉलर था वो equal to one dollar equal to four point seven five rupees था, और इस टाइम पे आपको पता है कि एक डॉलर की वैल्यू लगभग अस्सी रुपये पहुंच गई है। तो आप कह सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस हमें यहाँ देखने को मिला। अल्टीमेटली दोस्तों ये एसेंशियल है कि अगर हमें एक डॉलर का जो अमाउंट है इसका रिसोर्स जो अगर भारत में लेना है तो वो हायर होता जा रहा है, मतलब कि भारत में एक डॉलर से हम लोग काफ़ी कुछ कर सकते हैं कंपेरेटिवली कि हम लोग यहाँ पे आप कह सकते हैं कि आ, उनको हम दें, मतलब कि हम लोग यहाँ पे आप कह सकते हैं कि ये ज़्यादा आप लोग मान लीजिए कि भारत में जो पैसा आ रहा है, जो एक डॉलर है उसमें भारत में काफ़ी कुछ चीज़ें खरीद सकते हैं, और ये चीज़ें आप कह सकते हैं डॉलर को और स्ट्रॉन्ग बनाती है। ये आप कह सकते हैं, मान लीजिए कि ये काफ़ी ज़्यादा आप मान सकते हैं स्टडी डेटोरेशन है, जो वैल्यू है रुपये की वो आप कह सकते हैं एक तरीके से नहीं जा पा रही है, मतलब कि उसको उस लेवल पे जहां पे आप कह सकते हैं उसे पहुंचना है एज कंपेयर टू डॉलर, तो उन चीज़ों को हमें देखना पड़ता है। और तभी आप कह सकते हैं यही उस चीज़ का मतलब है जो परचेजिंग पावर पैरिटी है वो हमें देखने को मिलता है। परचेजिंग पावर पैरिटी का मतलब यही है कि एक देश का पैसा अगर दूसरे देश में ज़्यादा वैल्यू में आता है तो हम उससे कंपेरिजन करके पता लगा सकते हैं दैट कि उस देश की जो आप कहते हैं वैल्यू है रुपी की, मतलब दूसरे देश की जो करेंसी है उसकी वैल्यू कितनी आगे पीछे हो रखी है। ओके, अगला सवाल आता है स्टेबिलिटी को लेके कि हमारे जो रुपी का एक्सचेंज रेट है कितना ज़्यादा स्टेबल है। देखिए अगर बात करें हम लोग कि इस टाइम पे तो ज़रूरी है कि हमें यहाँ पे रिड्यूस करना पड़ेगा अपना इन्फ्लेशन रेट। करंट जो सिचुएशन है दोस्तों वह एग्रीवेट करती है क्योंकि जो कैपिटल फ्लो है उसकी वजह से। पर ओवर पीरियड दोस्तों हमें ये देखने को मिलेगा कि जो हमारा इन्फ्लेशन है वो यहाँ पे नेसेसरली इक्वल टू होना चाहिए जो इन्फ्लेशन आप कह सकते हैं रखा गया है मार्जिन के द्वारा। ओके, इंडिया में दोस्तों जो इन्फ्लेशन है वो हायर लेवल पे है, मतलब कि अगर छह परसेंट की बात करें इस टाइम पे अपर लिमिट है छह परसेंट की, और पिछले आप कह सकते हैं नौ महीने से आप बता दूं मैम कि हमारा जो इन्फ्लेशन रेट है दोस्तों छः से ज़्यादा हो रखा है, तो हमें इस चीज़ पे कंट्रोल करना पड़ेगा, अदरवाइज दोस्तों ये प्रॉब्लम देगा हमें दो चीज़ों से। पहली चीज़ हमें मॉडरेट करने पड़ेंगे अपने इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन रेट इस टाइम तक, और उनसे अफेक्ट जो भी होगा in terms of the value of the rupee as well. तो ये एक प्रॉब्लम है जो कि हमें देखने को मिली। इस तरीके से दोस्तों हमारी जो आरबीआई है या फिर जो हमारे आप कह सकते हैं रुपी है, ये कहीं ना कहीं अच्छा हो जाएगा डॉलर कंपेरिजन में, अगर हम लोग यहाँ पे अपना इनफ्लो आउटफ्लो पे करेक्ट काम करते हैं। अब दोस्तों हमारा लास्ट आर्टिकल आता है कि जो पेरिस ओलंपिक है उसका मैस्कोट है उसके बारे में। देखिए बात है दोस्तों जुलाई 1830 की, जब फ्रेंच जो फ्रेंच के रोमांटिक आर्टिस्ट है जिनका नाम है यूजिन डेलाकोरेक्स, उन्होंने यहाँ पे ग्रैंड स्ट्रीट के अंदर अपने काफी सारे प्रोटेस्टर के साथ आते हैं, और इस प्रोटेस्टर में दोस्तों लोग थे यहाँ पे वर्किंग क्लास, मिडिल क्लास लोग। मैं बता दूं कि ये फोर्स करते हैं चार्ल्स टेन को कि वो जाएं वर्सेल्स या फिर यहाँ पे रेम्बोल्टा, और उसके एक हफ्ते बाद मैं बता दूं ये अनाउंस करते हैं कि वो स्टेपिंग डाउन कर रहे हैं फ्रॉम द थ्रोन. इस तरीके से हमें चीज़ देखने को मिलेगी। डेलाक्रोक्स यहाँ पे आप कह सकते हैं एक तरीके से हीरो बन के आते हैं लोगों में, क्योंकि उन्होंने एक ऐसी पेंटिंग कर दी जो कि बात करता है liability leading the paper. Okay, और बता दूंगी पूरे तरीके से जो यहाँ पे मैरानेन है दोस्तों, जो कि आप कह सकते हैं एलोजिकल फिगर लेके आता है लाइबिलिटी का, उसको दिखाता है। पूरे तरीके से जितने भी यहाँ पे रेवोल्यूशनरीज थे वो खुद सामने आते हैं और इसके अगेंस्ट में खड़े हो जाते हैं। जो यहाँ पे आप कह सकते हैं सिंबल था उसके अंदर आपको बता दूं मैं कि जो सिंबल में आप कह सकते हैं जो पूरे तरीके से हेड, लिप, ब्रिमलेस ये सब कुछ रेड कैप में था, जिसे हम लोग कहते हैं यहाँ पे पिरगेनियन कैप। ओके, और ये आप, आप कह सकते हैं काफी कॉमन है फ्रांस में। पेरिस 2024 में दोस्तों जो ओलंपिक या फिर पैरालंपिक होगा वहां पे एक पावरफुल सिंबल लिखा गया है ऑफ द फ्रेंच रिपब्लिक. जो मैस्कॉट है दोस्तों पेरिस 2024 का, इसको यहाँ पे डिजाइन किया गया है like the red Phrygian cap, जिसे हम लोग कहते हैं आप कहते हैं लेस पेगस। ओके, लेस फ्रिजेस इसका नाम है बेसिकली, तो इस तरीके से हम लोग इसे प्रोनाउंस करते हैं। जो सिंबल है वो है फ्रीडम का बेसिकली। जो ओरिजिन है दोस्तों यहाँ पे आप कहते हैं फ्रिगेरियन कैप का, वो हमें दिखता है लिबर्टी कैप को लेके, और ये कहीं ना कहीं जो हिस्ट्री है उसे भी सरपास करता हुआ दिखाई देता है। जो कैप है इसकी फ्लॉपी डिजाइन की वजह से ये ट्रेस करता है यहाँ पे पिलगस या फिर पाइलोस को, हेड्स को, और कहीं ना कहीं ये साइन देता है फ्रीडम ऑफ रोमन स्लेव्स का। ओके, जो पॉलिटिकल कलर है दोस्तों उसकी बात करूं मैं कि यहाँ पे ये भी एड्रेस करते हैं कि जो मैटर ऑफ इंपॉर्टेंस है असर्टिंग पॉलिटिकल आइडेंटिटी या फिर यहाँ पे loyalty during the French revolution, उसको भी दिखा रहा होता है। ड्यूरिंग द दोस्तों यहाँ पे third republic in France announce किया जाता है 1870 में, Mariana began to appear in statues and bust either as a revolutionary figure और अ वाइस वुमेन। इस तरीके से जो मारियाना है वो हमें देखने को मिलती है। ओके, जो इंटरनेशनल सिंबल है दोस्तों वो भी एक लाइबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है, और काफी सारे जो एम्बलम्स हैं नॉर्थ और साउथ अमेरिका में वो भी हमें देखने को मिलते हैं। वेबसाइट के हिसाब से माने तो जो पेरिस 2024 है ये एक नई जनरेशन लेके आएगा फ्रिगेंस के लिए, और यहाँ पे आप कह सकते हैं वो लोग एक तरीके से नया इतिहास लिखेंगे।
ओलंपिक दोस्तों ये पैरालंपिक जो है फ्रिगन के लिए एक ट्राइब ऑफ द मैस्कॉट है जो कि सेंट्रल है टू द पेरिस 2024 और इसका विजन यही है कि कैसे चेंज लेके आ सकता है उन सभी आप कह सकते हैं रेवोल्यूशन लेके आ सकता है थ्रू द स्पोर्ट्स. जो ओलंपिक गेम्स है दोस्तों 2024 का वो होगा यहाँ पे जुलाई 26 से अगस्त 11 में, और जो पहला ओलंपिक गेम्स है दोस्तों ये होगा अगस्त 28 से लेके सितंबर 8 में। तो यहाँ से आप कह सकते हैं ये डेट्स हैं जहाँ पे ओलंपिक्स होने वाले हैं। और यही दोस्तों हिस्ट्री है बेसिकली पूरे तरीके से जो पेरिस ओलंपिक मैस्कोट है वो। आई होप कि आपको अब तो समझ में आ गया होगा बेसिकली कैसे पेरिस में ओलंपिक जो है वो काम करने वाला है। अगर अभी कोई आपका डाउट है तो ये आप मुझसे क्लियर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स वगैरह पूछ के। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.